हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त DK Gupta. मैं आप सभी का EXCEL LEADER की इस नई वीडियो सीरीज में स्वागत करता हूं। इस वीडियो सीरीज का नाम है excel formulas. इस सीरीज के हर वीडियो में हम किसी पर्टिकुलर फार्मूला के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जैसे उसका नाम, उस फार्मूले का ग्रुप कौन सा है और MS office के किस वर्जन से ये अवेलेबल है, उसका डिस्क्रिप्शन, उसका यूज, उसका Syntax क्या होता है, उसको यूज करने के लिए कितने और क्या क्या आर्गुमेंट्स की ज़रूरत होती है, और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो है प्रैक्टिस एग्जाम्पल्स के द्वारा उस फार्मूला को यूज करना और उस फार्मूला को, उसकी फंक्शनलिटी और यूटिलिटी को अच्छे से समझना। दोस्तों, हमारा फार्मूला ऑफ the day है SLN। SLN। तो अपना डिस्कशन शुरू करते हैं SLN के लिए। नेम ऑफ the formula हमारा SLN, financial group का पार्ट है, MS office के सभी वर्जन्स में ये अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन या यूज की बात करें तो ये हम लोगों को स्ट्रेट लाइन मेथड के अकॉर्डिंग किसी भी एसेट का डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके रिटर्न कर देता है। स्ट्रेट लाइन मेथड के अकॉर्डिंग डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके बता देता है। Syntax ऑफ फॉर्मूला की एक बात है तो Syntax है इसका इक्वल टू SLN और 3 कंपलसरी आर्गुमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, कॉस्ट, साल्वेज वैल्यू और लाइफ। कॉस्ट, साल्वेज वैल्यू और लाइफ। ठीक है, कुछ प्रैक्टिस एग्जांपल्स के थ्रू हम लोग इसको यूज करके और देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि how it work, कि ये कैसे काम करता है। लाइक एग्जाम्पल 1 में हम लोगों को डायरेक्ट इनपुट के थ्रू हम लोगों को डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना है। ठीक है, यहाँ पर कॉस्ट गिवन है हम लोगों को 1 लाख रुपीज, स्क्रैप वैल्यू बताई हुई है 10,000 रुपीज और लाइफ है मशीन की या आइटम की 5 ईयर्स। तो हम यूज करते हैं SLN 1 lakh rupees comma scrap value 10,000 और लाइफ कितनी है 5 ईयर्स। तो ये हम लोगों को हर ईयर में कितना डेप्रिसिएशन आना है वो रिटर्न कर देता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं, अब हम लोग सेल रेफरेंसेस के थ्रू देख रहे हैं उसी फॉर्मूले को, equal to SLN, cost is this, scrap value is this and life is this.
तो ये हम लोगों को कितना डेप्रिसिएशन हर साल मीन्स 5 इयर्स में कैलकुलेट करना है या चार्ज करना है P&L से, ये हम लोगों को रिटर्न कर देता है। 3 आर्गुमेंट्स रिक्वायर्ड है, कॉस्ट, स्क्रैप वैल्यू और लाइफ। इसी तरीके से हम लोगों के पास अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं, अगर हम लोग उनको यूज करते हैं कि जैसे नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम लोगों की मशीन की कॉस्ट है 1,95,000, 15,000 स्क्रैप वैल्यू है और लाइफ है 10 ईयर्स। अगर हम इसी फॉर्मूले को कॉपी कर दें या इसको लिखते हैं SLN cost is 1,95,000, scrap value 15,000, cell references को हम लोग यूज कर रहे हैं और लाइफ हो गई 10 ईयर्स। तो डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके हो जाएगा 18,000। अगर हम लोग इसकी कीमत को 2,10,000 कर देते हैं तो हमारी लाइफ के अकॉर्डिंग अपने आप वैल्यूज चेंज हो जाएगी, कितना डेप्रिसिएशन कैलकुलेट होना है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखते हैं, equal to SLN cost 2,75,000, scrap value is 15,000 and life is 8 years. तो ये मेथड है हम लोग का स्ट्रेट लाइन मेथड के अकॉर्डिंग डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करने का एग्जाम्पल। बहुत ही सिंपल है स्ट्रेट लाइन मेथड, मीन्स इसमें हर साल सेम डेप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है। आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।